Hello everyone, welcome to Insignia, my name is Imtiaz Ulaq इस वीडियो में हम लोग 100 important questions को देखेंगे और ये part 5 है, इससे पहले हमारा 4 part हो चुगा है तो वो भी आप लोग देख लिजिएगा चलिए शुरुबात करते हैं पहला question क्या है? academia is an example of अकेडमिया किसका example है? अकेडमिया जो है आपको academic social networking site है ठीक है? अचा होता क्या academic social networking site? कुछ ऐसे भी sites होती है जिसमें क्यों होता है कि हम लोग सिफ academic मतलब पढ़ाई लिखाई से related हम लोग उसमें बात करते हैं, talk करते हैं ठीक है? यह यूज करते हैं उस site को जैसे academia यहाँ पर example दिया हुगा है research gate का अपने नाम सुना होगा mendelay हो गया, jotero हो गया ठीक है? यह सब ही आपके sites मिल जाएंगे किसपे academic social networking site में है ठीक है? फिर social networking site क्या हो जाता है? तो social networking site हो जाता है कि जिसमें हम मतलब बातचीत के लिए एक दूसरे से interaction के लिए मतलब simple ऐसे entertainment purpose हम लोग use करते हैं लेकिन academic में ऐसा कुछ नहीं है academic में आपको सिर्फ academic purpose से उसको use करना होता है उस site को, उसमें आप कुछ और करी नहीं सकते है ठीक है? तो दोनों में यही फरक है chronological sequence ठीक है? पहले क्या है? fred, fbr, fbr, ooo और frsad सबसे पहले इसमें आपको यह लिखना पड़ेगा कि किसका year क्या है? fbr तो सबको खेर याद होगा, fbr कब आया है हमारा? 1998, ठीक है? उसके बाद से fred जो है आपकर 2009, ठीक? उसके बाद यह वाला पार जो है यह आगया आपकर 2010, ठीक है? और यह वाला बच गया है, तो यह वाला आपको होजागा 2016, ठीक है? अब देखें, एक तो full form भी याद यहां से रखना है कि full form इसका क्या है? तो fred का full form यहाद हो, आप सभी को, क्या functional requirements for bibliographic record और fred का, यहाँ अब ad की बात कर रहा है न, यहाँ पर, fr, fr तो sim रहाएगा, लेकिन ad की जो बात आजाएगी, तो मतलब यह हो जागा कि functional requirement for authority data, ad का मतलब क्या होगा है यहाँ पर? authority data, उसके बाद, अब यहाँ पर double o है, third number देखिए, है न, तो double o का मतलब हमारा क्या हो जाता है? object oriented, अब पूरा अगर देखेंगे, तो क्या है? functional requirement for bibliographic records, object oriented, clear, उसके बाद, जो हमारा है, last year वाला, चौथा, यहाँ पर क्या है? sad हो गया, last में है न, fr तो same है, fr का full, क्या बता है था मैंने, कि fr में क्या होगा? functional requirement for, अब sad क्या हो जाएगा? subject, authority, data, ठीक है? चलिए, यह चीज़ याद रखेगा, अब इसको आप match कर लीजिए, क्या हो जाएगा answer? badc, मतलब पहले, fr br हो गया, फिर frad हो गया, frad, फिर आपका fr sad, और फिर c नमबर क्या हो जाएगा? fr br o o, ठीक है? चलिए, इसके बाद, तीसरा सवल क्या है? international business machines corporation was founded in IBM, IBM कब बनाया हमारा? तो 1911 में, ठीक है? इसके बाद, with reference to S.R. अंगानातन, which of the following statement is not correct? इसमें कह रहा है कि कौन सा सही नहीं है, ठीक है? देखिए, पहला क्या है? पदमस्री अवार्ड, इनको कब मिला है? मान लिजी आपको नहीं मालूम, तो इसको पहला भी question mark माईए, ठीक, दूसरा क्या है? University of Delhi से इनको मिला था, delete की degree, तो ये सही है, फिर उसके बाद से University of Pittsburgh, ये भी सही है, यहाँ से भी इनको degree मिली है, उसके बाद से पहले में है, ये तो सही है, डाउट है पहले में, अब पहला क्या है? देखिए, 1959 दिया हुआ है, उनको कब मिला है पदमस्री? तो 1957 में मिला है, ठीक है? तो ये चीज़ हो गया, दूसरा क्या है? University of Delhi, तो यहाँ से इनको 1948 में मिला था, यहाँ ये अर आप लिख लिज़े, नाइन्टीन हंड्रेड, पॉर्टी एट, और पिट्सबर्ग वाला हो जाएगा, नाइन्टीन हंड्रेड, सिक्स्टी, पॉर, ठीक है? और फाइव लोस का तो मालूम है, नाइन्टीन तर्टी वन में, पॉब्लिश्ट हो आता है, फर्स्ट, तो ये चीज़ हो गया है, को होगी, तो clear, मतलब पादम सृरी जो है, नाइटीन हंड़ाड फिक्टी man मेरे मिला है, ना कि नाइनटीन फिक्टी नाइन्टों में यहां लिखाया है, ठीक है, तो ये statement हमारा क्या हो जाएगा? घलत हो जाएगा, तो यानि एंसर हमारा क्या हो गया? पहला ठीक है इसके बाद ISO 31000 is an international standard for ISO 31000 जो है किस standard से मिल रहा है तो वो मिलता है आपको risk management से ठीक है चलिए इसके बाद text pattern is an open source content management system was originally developed by text pattern को किसने डेवलप किया है इसको डेवलप करने वाले हैं हमारे Dean Allen ठीक है इन्होंने इसको डेवलप किया है फिर उसके बाद सवे नंबर क्या है who developed the model everyday life information seeking in context of way of life अब यह किसने कह दिया यह किसने डेवलप किया तो answer क्या हो जाएगा इसका रेजो सवे लेनन ठीक है चलिए इसके बाद आठ नंबर सवाल क्या है if the user will not come to the library the library must go to the users stated by whom यह statement किसका है यह famous भी है अकसर paper में यह पूछता है तो इसका answer हो जाएगा विलिया में कट्च का है ठीक है इसके बाद in the context of structure the first component of the mark record is mark record में तिन आपके component है जो सबसे important क्या है तीनों याद रखना आपको क्योंकि यह paper में बहुत पूछता है ठीक है तो यहाँ पर पूछा पहला component कौन सा है तो पहला component हमारा क्या हो गया leader ठीक है फिर यहाँ पर leader भी है directory है दूसरा और तीसरा जो है डी जो दिया हुआ है variable fields यह तीनों जो है आपके क्या होता है इसके component होते हैं mark के लेकिन पहला क्या है leader यहाँ पूछा है first पूछा है तो first का मतलब कि leader पहला होता है दूसरा directory होती है और तीसरे variable fields होते हैं तो तीन इसके component होते हैं यह याद रखिए ठीक है चलिए इसके बाद who formulated this year's list of subject heading किसने develop किया या किसने बनाया तो नाम मिनी अर्ल सियर्स एमी सियर्स यहर क्या है 1923 में इसके बाद mark tag 490 is associated with the field किससे related है mark tag इसका वीडियो मैंने पुरा trick से बताया भी है mark tag आप लोग जाके देख भी लीजेगा ठीक है mark tag 490 जो है 400 जो है हमारा किससे रिलेटेड हो जाता है ठीक है इससे मिलाइए जो 400 आप मिलाएंगे तो उसमें आपको इससे एंसर भी मिल जाएगा personal तो होता नहीं है टाइटल होता नहीं है बचा क्या है series तो series हमारा answer हो जाएगा ठीक है held at Paris during the year ICCP का full firm क्या है तो ICCP का full firm है International Conference on Cataloguing Principles और किस साल में हुआ है पैरिस में तो यह हो जाएगा आपको 1961 में ठीक है इसके बाद the differential price rate system was introduced by किस ने दिया आई यह हो जाएगा आपको F.W.Taylor और F.W.Taylor से करच इसका important है वह है scientific management ठीक है चलिए इसके बाद who defined notation as shorthand sign यह सवाल थोड़ा repeat भी होता सबको मालूम भी होगा चलिए देख लिए इसका answer हो जाएगा E.C. Richardson ठीक है इसके बाद the UBC and UAP program are designed and developed by किस ने किया इसको develop मैंने बता था यू से जो भी चीज सुरू होता है अल्मोस सारी चीज़ें आपको क्या है इफला एंजर होता है कुछ चीज़ें छोड़ के जैसे Unisist आप छोड़ दो और UCC छोड़ दो Universal Copyright Convention जो है वह UNESCO का होता है जो यू से सुरू हो रहा है अल्मोस्ट बाकि जितनी चीज़ें अब यहां पर देखो दो एक्जाम्पल तो यहीं दिया हुए है UBC, UAP, UBCIM है 2003 और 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 भी एक्जाम्पल से इसके होंगे हाना तो यह चीज़ क्या है आपका सिंपल सम जाने का मतलब यह है कि जो भी चीज़ U से सुरू होता है तो मैंने क्यार बदाए था एफला कर देना है U से और जो भी चीज़ आई से शुरू होता है आपको मैं यूनेस को रखना था लेकिन यहाँ पर accept आपको क्या कर ना था एक्सेप्ट, यू, सी, सी और यूनी, यूनिसिस्ट, ठीक है यह आई है, यूनिसिस्ट हाना, यह चीज़े जो यू से शुरू हो रही है, यह चीज़े आपकी यूनिस्को में आ जाती हैं, और रेस्ट जितना है आपका, अल्मोस्ट सभी चीज, आपका इफला में आ जाता है, ठीक है, यह चीज़ तो यहाद रखियेगा, इसका एंसर क्या हो जाएगा, एंसर हो जाएगा इफला, ठीक है, इसके बाद, The project Gutenberg is initiated by किसका initiative था या किस ने किया तो हो जागा इसका answer Michael S. Hart ठीक है इसके बाद The first edition of CCF was published in 1984 under the editorship of किसके editorship में आया यह यह आया था आपको Peter Simmons and Alan Hopkins के ठीक है यह यह भी चीज़ वह से याद रखना है आपको इसके बाद 18 number question क्या है Dash and Dash are maintaining WorldCat and IndCat respectively पहला क्या OCLC, CILIP तीसरा, Arlene और चौता इंफलिमनेट इसमें ही आपको चूज करना है कि पहले में जिसे WorldCat है WorldCat को डेवलप करने वाला कौन है और IndCat को डेवलप करने वाला कौन है यह maintain करने वाला कौन है तो आप इसको याद रखिए देखिए एंसर क्या है A and D मतलब WorldCat जो है उसको OCLC डेवलप कर रहा है और देखिए WorldCat को कौन कर रहा है maintain OCLC और IndCat को हमारा इंफलिमनेट करता है इंफलिम ठीक है इससे आप इसका एंसर मिला लीजेगा यह हो गया हमारा D number उसको से 19 number क्या है One place theory was propounded by One place theory किस ने दी है यह दी है हमारे JD Brown ठीक है चलिए इसके बाद File hosting service One drive is developed by यह किस का है One drive तो यह आपका हो जागा answer Microsoft का है ठीक है इसके बाद What are the internal factors of sweat analysis ठीक है sweat का तो एक full form आपको यादी होना चाहिए क्या है s से strength, w से weakness, वो से opportunities और t से threat ठीक है अब देखो इसमें पूछा internal कौन कौन से होते हैं अना देखो internal जो होते हैं पहला और दूसरा जो है s, w ऐसे बना लीजिएगा s, w जो है हमारा क्या हो जाता है internal हो जाता है और ot जो होता है हमारा क्या हो जाता है external हो जाता है ठीक है मतलब यह है अच्छा पहले answer भी देख लो देखो s, w मैंने बताते s, w कहां आ रहा है, c number में आ रहा है यह हमारा क्या हो गया इसका answer हो जाएगा, internal हो गया और external क्या हो जाएगा, तो जो a number है opportunity and threats यह क्या हो गया हमारा external factors और internal factors हमारा क्या हो गया, strengths and weaknesses, तो इसको ऐसे याद रखिएगा चलिए, तो answer क्या हो गया हमारा, c number internal पूछा, external का पहला वाला option हो जाएगा चलिए, उसके बाद से who proposed the concept of Anna Malos state of knowledge short में इसको ask कहते हैं, yes के anomalous जो है, आपका simple, इसका full form पूछा जाता है, ask का, तो यह थोड़ा से याद रखिएगा, और इसको जो देने वाले हैं, क्या नाम है, उनका नाम है, Nicholas J. Belkin, ठीक है, यह चीज़ याद रखिएगा, ask किस ने दिया, यह किस ने propose किया, यह सवाल थोड़ा repeat होता है, चलिए इ Which of the following were associated with the creation of World Digital Library, World Digital Library की बात हो रही है, तो देखो, अल्मूस सारी चीज़ में आप देखेंगे न, तो combination जो होता है, IFLA और UNESCO का मिलता है, तो हम लोग भी जल्दी में क्या करते है, IFLA और UNESCO को टिक कर देते हैं, लेकिन यह चीज़ ऐसा है, कि इसमें आपको याद रखना है, कि यहाँ पर UNESCO के साथ Library of Congress एड़ होती है, ठीक है, यहाँ IFLA का काम नहीं है, तो simple बस यह याद रखिएगा, कि LOC plus UNESCO, ठीक है, 2000 9 में, इसमें इन लोगों ने क्या किया, मिलके बनाया है, क्या है, World Digital Library, ठीक है, चलिए, तो यहाँ मतलब सिंपल कहने मतलब यह था, कि देखिए, Library of Congress के साथ मिलके UNESCO ने बनाया है, लेकिन और सब चीज़े में जैसे Public Library Manifesto देख लो, या कुछ और भी चीज़े ऐसी होती है, जिसमें IFLA और UNESCO का बहुत सारा काम है, लेकिन यह चीज़ ऐसा है, World Digital Library कि Library of Congress के साथ मिलके UNESCO ने A और C, चलिए, इसके बाद, Which of the following models have starting, chaining, browsing, differentiating, monitoring, extracting, characteristics, किसका है, सिंपल आप सुरू में भी याद रखेंगे, तो ऐसे भी याद हो जाएगा, starting, chaining, browsing, differentiating, बस यह चारी सुरू का याद रख लिए, इससे से आपको मालूम चल जागा है, किसका है यह, तो Alice Model का है, Alice Model of Information Seeking Behavior, उनका है यह, ठीक है, चलिए, इसके बाद, In which year, the University of Chicago, established the first graduate school of librarianship, किस साल में, तो उसका year हो जाएगा, 1926 में, ठीक है, चलिए, इसके बाद, An investment in knowledge pays the best interest, who said, किस ने कहा था यह, यह कहा है हमको, Benjamin Franklin ने कहा है, ठीक है, इसके बाद, What is the frequency of DesiDoc Journal of Library and Information Technology, इसमें एक चीज़ तो यह भी हो जाता है, कि, D-J-L-I-T, इस रॉट में बोलते हैं, और यह 1981 से है, ठीक है, इसका पहले नाम जो था, Decid of Bulletin of IT था, D-B-I-T, चलिए, लिख दे रहा हूँ, देखो, पहले इसका नाम जो था न, यह वाला जो है, इसको क्या है, D-J-L-I-T, लेकिन, पहले इसका नाम क्या था, पहले इसका नाम था, D-B-I-T, मतलब क्या है, Decid of Bulletin of IT, क्याना, Information Technology, तो इससे याद रखिएगा, पहले इसका नाम क्या है, D-B-I-T, क्लिर, इसकी फ्रेक्वेंसी क्या है, इसकी फ्रेक्वेंसी हो जाएगा हमारी, बाइ मन्थली है, ठीक है, चलिए, इसके बाद, इसकी फ्रेक्वेंसी है, इसकी फ्रेक्वेंसी है, मन्थली, देखो, एक और चीज़ इसमें याद रखना है, कि 1958 से 63 तक, अल्मूस्ट 5 यर, क्या है, इसने सुरू किया था, लेकिन फिर उसके बाद, 1964 से ये मन्थली पब्लिश किया, फिर 1968, 69, 70 के टाइम में, अगर आप देखेंगे, तो वहाँ पे कोई इसका पब्लिकेशन भी नहीं आया है, लेकिन इतना डिटेल नहीं पूछेग लेकिन बस ये याद रखना है, कि पहले इसका 1958 से 63 तक, क्या हुआ ये, क्वाटरली पब्लिश कर रहा था, लेकि 1964 से इसने मन्थली पब्लिश करना शुरू कर दिया, बीच में रुकावटे हैं, ये रुका भी, लेकिन फिर अपना अभी के टाइम में वो क्या है, अपना चल रहा है इसका, ठीक है, मन्थली, इसके बाद, the term, prenatal cataloging first used by, prenatal का concept किस ने दिया है, तो वो दिये हमारे रंगनातन साहब ने, इसर रंगनातन, इसके बाद से क्या है, which is correct logical sequence of the following, आपको सही इसको arrange करना है, तो देखो, इसका answer एक देख लो आप, क्या है, data information, knowledge और wisdom, और short में मैंने पहले भी बताया है, कि short में इसको, आपको क्या करना है, D, I, K, W, इसकी पूरी वीडियो हमने बनाई है, आप जाके YouTube पे देख लीजेगा, ठीक है, यहाँ से एक दो question हमें साब पूछे आते हैं, D, I, K, W, pyramid से या, D, I, K, से, या data क्या है, information क्या है, knowledge क्या है, wisdom क्या है, तो वो चीज़ देख लीजेगा, चलिए, इसके बाद, cause prepared by, कौन इसको करता है, इसको कर रहा है, ACRL, इसके बाद, 32 number क्या है, Gips Law, basically deals with, किसे Gips Law जो होता, किसे deal कर रहा है, तो हमारा, frequency of, occurrence of word, ठीक है, अचा, Gips Law का year क्या है, 1935 है, और लोटकाज Law का क्या है, तो 1926 है, Bradford का क्या है, तो 1934 है, यह भी चीज़ याद रखिएगा, यह arrangement में दे देता है, नेट के paper में, चलिए, इसके बाद, 33 नमबर क्या है, what is the full form of PERT, इसका full form क्या हो जाएगा हमारा, program, evaluation, review, technique, यानि कि D नमबर, ठीक है, इसके बाद, 34 नमबर क्या है, in which topology, each computer is connected to every other computer, एक computer, दुसरे computer से क्या होता है, सभी computer से एक दुसरे से जुड़ा हुआ होता है, एक computer दुसरे जुड़ा रहेगा, दुसरे तिसरे से जुड़ा रहेगा, किसने डेवलप किया इसको, तो इसको डेवलप करने वाले हैं हमारे, gene at ginson, ठीक है, इसके बाद, UNESCO initiated the NISET program in India with the help of, किसके help से NISET program UNESCO ने initiate किया है, तो वो हो जाएंगे, पेटर, laser, ठीक है, 37 नमर क्या है, सरस्वती महल library is located at, कहां पही है, तो यह है आपको थन्जाउर में है, ठीक है, Who was the first librarian of imperial library India, यहां सवाल किसका पूछा है, imperial library का है, इसका answer क्या हो जाएगा हमारा, जॉन मैक फॉर लेन, ठीक है, जब यही चीज, यहां पे national library कह देगा, तो क्या हो जाएगा हमारा, BS केसवन हो जाएंगे, फस्ट librarian, ठीक है, और जब imperial library का Indian पूछेगा, यह हरिनाथ हो जाएंगे, हरिनाथ D, इनकी period थी 1907 से 11 तक, हरिनाथ D की, ठीक है, थोड़ा से यह चीज याद रखिएगा, इसी में confusion हो जाता है, question यहां से पूछे जाता है, तो थोड़ा से सवाल को अच्छे से पढ़के, फिर आप जवाब दीजिएगा, ठीक है, जब imperial library कहेगा, तो john macforlan हो जाएंगे, जब national library कहेगा, तो आपको bs case 1 हो जाएंगे, और जब imperial library का first Indian पूछेगा, तो हरिनाथ D हो जाएंगे, ठीक है, तो यह चीज थोड़ा से याद रखना है, इसके बाद, ठीक है, इसके एंसर हो गया, जोन मैक forlan, अब 39 नमबर क्या है, इसके बाद, 40 नमबर क्या है, Lipsis is a library automation software developed by, किसने डेवलप किया इसको, इसको डेवलप किया है, Lipsis Corporation ने डेवलप किया है, ठीक है, और इसका origin जो है, 1984 से है, Lipsis का, ठीक है, चलिए, इसके बाद, डेस्ट नोटेशन इस यूज़ड इन, युनिवर्सल डेसिमल क्लासिफिकेशन, यानि, UDC, तो क्या हो जागा, Mixed Notation यूज़ड होता है, ठीक है, चलिए, इसके बाद, 42 नंबर, लाइब्रेरी, 42 नंबर हमारा क्या है, Living with Books, आना, Used In, किसमें यूज़ड होता ये, यह होता हमारा, Book Selection में है, जो Living with Books, The Art of Book Selection जो है, यह, बुक है, जिसको लिखे थे, Hence ने लिखा था, 1935 में, ठीक है, तो यह चीज़ थोड़ा से याद रखिएगा, इसके बाद, 43 नंबर क्या है, Who is the father of classical management theory, कौन है इसके father, इसके father है, Henry Fial, जब scientific management का father पूछेगा, तो FW Taylor हो जाएंगे, ठीक, इसके बाद, Research sharing in the library was originally known as, क्या कहते हैं, Research sharing को, यह हो जाएगा हमारा, Library Corporation, ठीक है, इसके बाद, Europa world of learning is an example of, Europa world of learning क्या है, यह हमारा directory है, और यह कब से publish हो रहा है, और कब बना है, तो यह याद रखिएगा, 1947 में, ठीक है, इसके बाद, INB and BNB are examples of, किसका example है यह, दोनों, तो यह हो जाएगा आपका, INB मतलब Indian National Bibliography, और BNB मतलब British National Bibliography, तो national आ गया तो इसका मतलब बहुएगा कि यह nationally होगा, ठीक है, और इसमें चीज यह भी याद रखना है कि, देखिए, INB में जो था ना, 1958 से लेके 63 तक, quarterly publish होता था, फिर उसके बाद से यह मंतली हुआ, ठीक है, और BNB जो है हमारा weekly है, ठीक है, तो यह चीज याद रखना है, 1950, BNB कब आया है, 1950 में, ठीक है, तो यह भी चीज याद रखना है, ट्रेट बिबिलोग्राफिया हमारा सिंपल वही, British book in print हो गया, Indian book in print हो गया, तो जो भी book in print वाला type आ जाता है, उसको याद रखेगा कि, ट्रेट बिबिलोग्राफिया होती है वो, चालिए, इसके बाद, 47 number, Who is known as the father of punch card, कौन है इसके, father of punch card कौन है, यह हो जाएंगे, Harman Holerith, ठीक है, इसके बाद, 48 number, बिबिलोग्राफिया औफ बिबिलोग्राफिया इस, फॉल अंडर विच सोर्स अफ इन्फोर्मेशन, किस में आता है, primary, secondary, tertiary किस में आता है, यह आता है आपको, tertiary में, ठीक है, और देखिए, एक चीज़ और बताऊं, कि Egyankos के, PDF में आप लोग देखेंगे, कि उसमें बहुत सारे लोगों ने, pioneers बहुत अलग-अलग, सभी ने अपने कोई primary दिया, तो कोई secondary दिया, जैसे Hanson है, Grogan है, इन लोगों ने, दो ही टाइप दिया है, किसी ने तिन टाइप दिया है, तो उसमें एक दिक्कत यह है, कि कुछ लोग जैसे textbook है, तो textbook को कुछ लोग क्या करते है, secondary बता देते हैं, कुछ लोग tertiary बता देते हैं, तो उसमें confusion नहीं हो, अगर ऐसे जवाब आता भी है, तो सामने आपके question अगर आ गया, तो आप उसको यहीं बुलिएगा, कि simple logic यहीं बताइएगा, आप लोग कि इस अदमी ने, या handsome ने, या grogan ने, किसी चीज को primary, secondary रखा है, तो किसी को tertiary भी रखा है, अब माल लिजे कि कोई एक इंसान जो है, वो क्या है, primary और secondary दो ही types दिया है, तो tertiary वाला चीज कहां देगा वो, secondary में ही तो देगा, बस समझ मेरा, वो चीज हम बता रहे हैं आपको, इसी तरह साप यह ग्यान को इसके site पे उस पे देखेंगे, PDF में देखेंगे, तो PDF में बहुत लोगों ने अलग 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 अपनी views दिये हैं, ठीक है, तो ऐसे confusion नहीं होना चाहिए, हाँ, बस कुछ चीज ऐसी होती है, जो आपको पता होना चाहिए, कौन से चीज किस में आ रही है, इसका concept, primary, secondary, tertiary का समझ के, अगर आप एंसर कीजे, और अगर आप EGNGOOS EPG Parts आला पढ़ा हैं, या मैंने भी quiz बहुत करा हैं इसे वे, तो वो सब पर अगर आप देख लें, तो और भी अच्छा हो जाएगा, Part 4 EPG में दिया हुआ यह सारी चीजें, तो उसको भी आप लोग पढ़ लीजे, तो उससे बहुत कुछ आपको clear हो जाएगा, ठीक है, चलिए, इसके बाद, 49 नमबर क्या है, The full name of OSI network is, क्या है OSI network का पुरा नम, Open Systems Interconnection, अना, चलिए, उसके बाद, 50 नमबर, According to which law of library science, library grows and grows endlessly, अब गुरो की बात आगी, तो जाहिर सी बात है कि, हमारा क्या होगा, 5th law ही हो जाएगा, इसके बाद, 51 नमबर, The budget of the library is prepared for the, तो budget जो है हमारा, किसके लिए बना रहे हैं, तो हम बनाते हैं, next year के लिए, अगले साल हम को क्या करना है, कितना खर्चा करना है, नहीं करना है, सारी चीज़ें हम लोग बजट बनाते हैं, जो तो next year का होता है, ठीक है, next year का देखके ध्यान में, हम लोग budget बनाते हैं, चलिए, उसके बाद, Which of the following is an example of federated search engine, कौन सा है इसमें, तो इसमें है आपको, किनिम बुस, ठीक है, इसके बाद, अब अग्रिकोला, अब अग्रिकोला क्या है, तो अग्रिकोला जो है हमारा, सिंपल, अग्रिकल्चरल ऑन्लाइन एक्सेस, इसको मेंटेन करता है, US National Agricultural Library of the, US Department of Agriculture, ठीक है, और, US से रिलेटेड है, ये भी चीज़ याद रखिएगा, क्योंकि सिधा, डारेक्ट कोश्यन भी कभी-कभी बन जाता है, कि अग्रिकोला जो है, कहां से रिलेटेड है, तो US से रिलेटेड है, ठीक है, तो इसका एंसर हो जाएगा, US Department of Agriculture, ठीक है, उसके बाद, In which year, the British Museum Catalog of Printed Books, was published, किस साल हुआ है, ये हुआ है आपको, 1841 में है, ठीक है, और, ठीक है, उसके बाद, 55 नमबर हमारा क्या है, NASDAQ, NASDAQ is associated with, किस से associate है ये, किस से जुड़ा है, तो ये है आपको, ICSSR, ये जो बना है, ICSSR जो बना है, 1969 में बना है, और NASDAQ जो बना है, 1970 में बना है, ठीक है, और ये इसके अंदर आ रहा है, ठीक है, फाउंडर चेर्मेन, ये थे आपके, DP चत्वपादिया, ये भी चीज थोड़ा से याद रखिएगा, ठीक है, और ये आया था, ICPR जो आया था, 1977 में आया था, और इसके जो चेर्मेन थे, वो कौन थे, DP चत्वपादिया थे, ठीक है, चलिए, उसके बाद, 57 नमर क्या है, Research Library Group, RLG, Founded in 1974, Was Later on Merged, With One of the Following, आना, RLG किसके साथ मिला, और RLG बना है 1974 में, तो RLG, किसके साथ मर्ज हुआ, किसके साथ मिला, तो वो मिला था, आपको OCLC के साथ, 2006 में, ठीक है, और यहां पिन्पॉर्टेंट यह भी है, कि RLG कब बना है, कभी-कभी arrangement में, question आ जाता है, तो याद रखिए कि 1974 में, चलिए, उसके बाद, First Public Library Act, enacted in the pre-independent India, यह कब है, यह तो, यह याद रखिए कि, कोलहापूर Public Library Act है, अजादी से पहले बना, लेकिन non-functional था, और 1945 में बना था, तो अजादी से पहले का था, इसलिए प्री लिख दिया, और 1945 में, कोलहापूर Public Library Act, जो की काम नहीं कर रहा था, non-functional था वो, उसके बाद, arrange the following search engine, according to their year of launching, in an ascending order, ascending order में से जाना है, ठीक है, तो देखिए, याहू कब बना है, याहू हमारा बना है, 1994 में, ठीक है, Google बना है, 1998 में, बिंग कब बना है, तो बिंग बना है हमारा, 2000, 9 में, ठीक है, और, और बोर्ट कब बना हमारा, 1997, 1996 में, और, Cyrus बना है हमारा, 2000, 2001 में, ठीक है, यह नेट में सवाल पूछा है, और इसका येर भी याद रखिएगा, ठीक है, अब इसको आप एरेंज कर लीजेगा, ठीक है, सबसे पहले याहू आएगा, तो यहाँ पर A, यानि कि A और D, दुनों में आ रहा है पहले, उसके बाद से आपका फिर Google है, तो Google के पहले हमारा, Hotbot आएगा, 1996, यानि कि हमारा, D नमबर, तो D पहले आ गया, यानि कि पहला option, अभी सही लग रहा है, फिर उसके बाद से B, जो है, Google आ गया, ठीक है, 1998 में, फिर उसके बाद से E, Cyrus है, 2001 में, और फिर आपका लास्ट में, बिंग चला जाता है, 2009 में, ठीक है, यह चीज़ को थोड़ा सा, याद रखिएगा, ठीक है, आपको सिंपल बताना है, ऐसे आप लिखी लो, सबसे अच्छा, आप बता रहा हूँ, देखो, 100 जो होता है, हमारा, 100 किसके लिए है, philosophy, ठीक है, उसके पासे, 110 जो हो गया हमारा, 110, ठीक है, Metaphysics, उसके पासे, epistemology हमारा कितना हो गया, epistemology हो जाता है, 120, ठीक है, उसके बाद, 120, उसके बाद हमारा होता है, 130, 130 जो है, हमारा, para psychology हो जाता है, वो तो जिसमें दिया नहीं है, फिर उसके बाद से हमारा आ जाएगा, 140, philosophical, वो भी नहीं दिया हुआ है, 150 हमारा हो जाता है, 150, उसके बाद से हमारा, यह क्या बच गया, ethics, एथिक्स हमारा 170 हो जाता है, ठीक है, यह चीज भी आपको याद रखना है, ठीक है, और 160 आपका logic हो जाता है, यह भी है, 160 आपका logic हो गया, ठीक है, तो यह सारी चीज़े आपको ऐसे याद रखनी है, अब इसी को आपको arrange कर देना है, ठीक है, चलिए, तो simple इसमें क्या है, आपका सबसे पहले आपका 110 आ रहा है, 100 आ रहा था, 100 था है नहीं इसमें, simple आपका 110 फिर आ रहा है, मतलब, D, फिर E, तो यह लास्ट आप्शन हमारा, मिल रहा है, तो इसका answer क्या हो जाएगा हमारा, D, E, D, C, A, ठीक है, चलिए, इसके बाद, Which of the following consortium supports e-resources exclusively for health sciences, health sciences के लिए, कौन सा होता है, तो health है लिखाया तो H से हो गया न, चलिए, सभी बात है, देखे, Hellenet, ठीक है, इसके बाद, Who is the author of the book titled subject catalog, heading and structure, इसके किताब है, तो यह किताब हो जाएगी, EJ quotes की, ठीक है, चलिए, उसके बाद से है, resource description and access, is developed into how many sections, कितने sections में इसको divide कर रहा है, तो यह divide करता है आपको, 10 में, जाना, 10 sections में divide किया, इसके बाद, Who authored manual of library economy, किसकी किताब है, यह किताब है आपको, जेडी ब्राउन की, ठीक है, इसके बाद, Which of the following are the product of chemical abstract services, chemical abstract services का कौन-कौन साइस में product है, तो, इसमें जो होगा, sci finder और methods now, यह दोनों जो होगे, A और C, ठीक है, बाकी B और D जो हैं, नहीं है, तो इसके answer होगे हमारा, A और C, sci finder और methods now, इसके बाद, fire started in, fire का full form क्या है, forum for information retrieval evaluation, कब start हुआ है यह, यह start हुआ है हमारा, 2008 में, ठीक है, चलिए, अब आ गया 67 number, in prices, FNG in secondary operators represent, क्या represent करता है, और देखि, प्रेसिस को मैंने पहले भी बताया है, कि प्रेसिस जो है, आपको, एक question हमेशा हर exam में, पूछा जाता है, dependent पूछ दिया गया, primary पूछ दिया गया, secondary पूछ दिया गया, 0 किसे denote हो रहा है, represent कर रहा है, यह चीज़ बहुत, अच्छे से आप लोग पढ़ लिया कीजिए, क्योंकि सवाल यह नहीं पूछता है, कि प्रेसिस को डिरे question ने दिया है, और, बसक्राइब बेसिक question नहीं पूछा जाता है, जो भी पूछा जा रहा है, वो यहाँ से, प्रेसिस के अंदर से, प्रेटर से सवाल ज्यादा होता है, नेट में तो यह चीज़ को थोड़ा सा ध्यान में रखिए, ठीक है, तो इसका answer क्या हो जाएगा हमारा, coordinate concept, इसके बाद, bib frame was developed by, bibliographic framework, इसको किस ने develop किया है, इसको develop किया है, library of congress ने, उसको 69 नमबर क्या है, यूनिमार को develop करने वाला कौन है, तो वो है हमारे, ifla, और 1977 में, ठीक है, तो यह चीज़ भी याद रखिएगा, उसके बाद, 70 नमबर क्या है, internet public library, in short में IPL भी लिखता है, IPL मैंच वोला नहीं, मतलब यह वाला IPL, तो IPL जो है, इसको कौन मेंटेन कर रहा है, इसको मेंटेन करता है हमारा, Drexel University, इसके बाद, who has recommended, the establishment of district, तलू का town and village libraries, यह चीज़ किस ने कही, किस committee ने कही, या किस के recommendation भी यह कहा गया था, तो यह थे आपके, फैजी report, जो 1939 में आई थी, उसमें यह कहा गया था, recommend किया गया था, ठीक है, चलिए, उसके बाद, 72 number, arrange the following phases of six sigma, in their correct sequence, दोगो, एक तो सब लोग यह confusion हो जाता है, आप लोगों को, six sigma दिया है, तो छे चीज़े होनी चाहिए, छे चीज़े नहीं होती है, इसमें five ही है, ठीक है, यहां तो मैंने चार दिया, एक और add करेंगे भी, लेकिन हमेशा याद रखेंगे, six sigma को मतलब यह नहीं है, कि वहाँ छे चीज़े दियो ही होंगी, या छे phases दियो होंगे, या छे types दियो होंगे, या छे कुछ भी नहीं, या छे नहीं है, पांच ही है, ठीक है, इसका short trick भी है, देखिए, simple आपको क्या कर देना है, d, m, a, i, c, कितना हुआ यह, 3, 2, 5 हुआ, अब 5 में आपको देख लिजे, d का मतलब क्या है, define, m का मतलब measure, a का मतलब analyze, i का मतलब improve, और c का मतलब control, ठीक है, यह हमारा क्या बन गया, d, m, a, i, c, और इसमें जो देखिए, इसमें तो सिदा-सिदा answer बना हुआ है आपको, ठीक है, 72 नमबर में, तो इसका answer हमारा, ऐसे भी पता चल जाएगा, यह एक trick याद रखिएगा, six sigma में यह trick याद होना चाहिए आपको, ठीक है, चलिए, तो इसका answer हमारा क्या हो जाएगा, सिदा है, d, m, a, i, और यहाँ पर मैंने पांचवा option जो है, वो नहीं दिया है, control वाला तो, चार दिया है, तो चारों काप सजा दीजे, d, m, a, i, c, रख दीजे, ठीक है, चलिए, इसके बाद, can mark and US mark, यह जो है, merge together, क्या बन गया इससे, इससे बन गया हमारा mark, 21 बनान, ठीक है, 1999 में, 1999 में, ठीक है, चलिए, उसके बाद, which digital library software was developed at Karnel University, कहाने, Karnel University में, कौन सा हुआ था, तो वो हुआ था, हमारा, Fedora, Fedora का full form क्या है, flexible, extensible, digital object repository architecture, ठीक है, चलिए, कहां पर हुआ था, तो कarnel University में, इसको develop किया, उसके बाद, the Kolkata public library, was stabilized, largely at the initiative of, किसके initiative से आया था, यह initiative था, उनका नाम था, जी-एच, एस्टेकुलर, देखें, लॉड करजन नहीं थे, लॉड करजन तो, इम्पिरियल लाइब्रेरी में आया ना, लेकिन यहां कलकाता लाइब्रेरी का पूछा हुआ है, तो यह चीज़ आपको याद रहना है, कलकाता पॉब्लिक लाइब्रेरी जब कहेगा, 1836 में बनी है, तो जी-एच, एस्टेकुलर के initiative से आई, और इम्पिरियल लाइब्रेरी का कहें, तब वो लॉड करजन की बात आती है, ठीक है, चलिए, उसके बाद, अब कहा रहा है, arrange the following information system according to their year of origins, अब इसके हिसाब से आपको बताना है, ठीक है, चलिए, देखी, आईए नई-एस कब आया है, 1970 में, ठीक है, एग्रिस कब आया है, एग्रिस आया है आपको, 1974 में, आया लेकिन इसका काम शुरूबा, 1975 से, ठीक है, 74 रखी, 75 रखी, उसके यसे इंस्पेक है हमारा, तो इंस्पेक हमारा हो जागा, 1967, फिर मेडलर्स आगया, तो हमारा मेडलर हो गया, 1964, फिर एग्रिस हो गया, तो एग्रिस हो जागा, 1982 में, ठीक है, ये चीज़ को थोड़ा सा याद रखिएगा, और इस सारी येर्स भी अच्छे से याद कर लीजे, इसका आप अरेंज कर लीजे, अरेंज कैसे होगा, सबसे पहले इसमें कौन सा आया है, 1964, मेडलर्स, इसका ओनलाइन वर्जिन जो था, मेडलीन वो था 1971 में, ये भी थोड़ा से याद रखिएगा, तो सबसे पहले हमारा जो बन रहा है, यानि कि B number option हो रहा है, आना D के बाद फिर C आ रहा है, तो C में हमारा क्या है, इंस्पैक हो गया, फिर A आ रहा है, यानि कि ये सही है, आना B number, ठीक है, चली, हमारा answer क्या हो जाएगा, B number, ठीक है, इसके बाद, इस जनर्रल आर्टिकिल can be identified with the help of, किसके help से हम लोग, इस जनर्रल आर्टिकिल को पहचानते हैं, तो वो पहचानते हैं, DOI से हैंना, Digital Object Identifier, ठीक है, उसके बाद, Internet Governance Guide for Libraries, is a publication of, किसका publication है ये, ये publication है हमारा, इफला का, ठीक है, ये भी चीज याद रखने हैं, उसके बाद, Microsoft Edge, First Released In, कब आया है ये, या है 2015 में, ठीक है, उसके बाद 80 नमबर क्या है, Inference Engem, is a part of which, information system, inference Engem, IE in short में भी लिखता है, तो ये जो है किसका पाट है, तो ये है आपका expert system का, आना, चलिए, 81 नमबर क्या है, M-I-C-R, Stance Form, M-I-C-R का full form क्या है, इसका full form हो जाता है, Magnetic Ink Character Recognition, ठीक है, 82 नमबर क्या है, The Library of Congress, Pioneered Cataloguing in Publication, किस साल में ये किया है, तो ये किया है, 1971 में, CIP Project जो है, Library of Congress ने इसको स्टार्ट किया था, 1971 में, और इंडिया में जो है, triple RLF देखता है, CIP को, ठीक है, चलिए, Unitum Indexing System, वस डिवाइज़ बाई, मॉर्टिमर टॉब, इन, Unitum जो Indexing System है, उसको डेवलाप करने वाले, मॉर्टिमर टॉब हैं, और किस साल में, इन्होंने डिवाइज किया, तो वो किया, 1953 में, उसके बाद से, T.E.I. is short for Text Encoding Initiative, The T.E.I. is an international organization founded in, किस साल यह found हुआ है, तो यह हुआ है 1987 में, ठीक है, चलिए, उसके बाद, Who has written the book, The Practice of Management, यह सवाल तो आपको पता ही होगा, Peter F. Drucker, 1954 में है, चलिए, उसके बाद, 86 नमर क्या है, Who stabilizes, The Institute for Scientific Information, ISI, इसने किया यह, यह किया है, Eugene Garfield ने, Eugene Garfield के और famous चीज़ क्या है, इन्होंने Citation Indexing दिया, फादर यही कहला है, आना, चलिए, और 1960 में, ISI जो बना है, वो 1960 में, 1960 में, बना है, यह चीज़ भी याद रखिएगा, उसके बाद, 87 नमर क्या है, Scientific Electronic Library, Online Citation Index, Was Stabilized in, कब हुआ है, यह हुआ है, 2014 में, ठीक है, चलिए, उसके बाद, हमारा और क्या है, 88 नमर क्या है, Who among the following, defined management, the art of, knowing what you want to do, in the best and cheapest way, यह बात किस ने कही है, तो यह बात कही है, हमारी, FW, Taylor ने, ठीक है, चलिए, उसके बाद से है, 89 नमर क्या है, Leapquel plus, a web-based survey tool, for advanced measurement of data quality, in library, is offered by, Leapquel plus, जो है हमारा, web-based survey tool है, यह भी सवाल पूछा है, तो इसको offer कर रहा है, इसको एक तरह से कही है, कि maintain कर रहा है, या देख रहा है कौन है, तो वो है हमारे, Association of Research Library, A-R-L, उसके वाद से, The Wheat Loan Educational Exchange Program, was initiated in, यह हुआ, कब हुआ था यह, और यह US से रिलेटेड है, यह भी याद रखिएगा, और यह हुआ था 1951 में, ठीक है, चलिए, 91 नमर क्या है, दिटम grapevine, is also known as, grapevine को हम लोग, क्या बोलता है, एक और नाम से, वो है informal communication, ठीक है, चलिए, Who proposed the term, global village, global village का टर्म, किसने दिया है, या किसने प्रपोस किया है, तो वो हो जाएगा, Marshall, Maclun, ठीक है, 93 नमर क्या है, creative commons, offers, CC04, इसके लिए होता है, यह होता है, copyright holders के लिए, ठीक, उसके बाद, 94 नमर क्या, JStore is an, online system, for archiving, and accessing, academic journals, books, and primary sources, which is located in, the JStore कहां का है, JStore simple, हमारा USA का है, ठीक है, चलिए, उसके बाद, 95 नमर क्या, which are the types of literacies, digital literacy, computer literacy, information literacy, literary warrant, कौन-कौन से है, तो इसमें देखिए, literary warrant आपको लग रहा है, ठीक है, literary warrant प्रिंस्पल है, हमारा एक, classification में, इसका answer हो जाएगा हमारा, पहला, दूसरा, तिसरा, तो digital literacy हो गया, computer literacy हो गया, information literacy हो गया, लेकिन literary warrant हमारा नहीं है, ठीक है, 96 नमर क्याप्स, क्याप्स डप्लावट बाई निस्केर, is related to, किस से related है, तो ये document delivery service, ठीक है, DDS, in short में भी कहीं लिखा हो, तो इस से भी समझ जाएगा है, ठीक है, और caps को develop करने वाला निस्केर है, उसके बाद से, ये जो है standard, ISO, IEC, 18004, colon, 2000, is the international standard for developing, क्या develop करता है, ऐसे last का याद रखिए, 3000, तो वो हो जाएगा आपका, QR code, ठीक है, चलिए, इसके बाद, knowledge that may not be expressed, by an individual is, एक होता tacit और एक होता implicit, टैसिट नॉलेज़ और implicit knowledge में, simple आप समझ लिज़े, explicit knowledge वो knowledge होता है, जिसको हम, easily, मतलब सिंपल ऐसा समझ जिए, कि जिसको हम write down कर लेता है, और share कर देता है, लेकिन, tacit knowledge जो होता है, वो आप, personal experience होता है, उससे आपको लेते हैं, और ये express करना, बताना बहुत difficult होता है, ठीक है, तो, ये क्या है, may not be expressed, express नहीं कर सकते हैं, तो इसका answer क्या हो जाएगा हमारा, tacit knowledge, ठीक है, और explicit knowledge क्या है, जो हमारे पास, जाइट से बात, अगर हम कहीं लिखे हुए हैं, तो वो तो easily, हम share भी कर सकते हैं, और express भी कर सकते हैं, लेकिन, tacit knowledge में ऐसा नहीं होता है, tacit knowledge, जो होता है, आपको personal experience से आता है, और वो difficult होता है, express करना बहुत, ठीक है, तो यह दोनों में यहीं फार्क है, उसके बाद, Indian Trademark Act is enacted in the year, तो यह हो गया आपका, 1999, 1999 में, 2000 में हमारे क्या बना है, 2000 में IT Act बन गया, Design Act बन रहा है, ठीक है, चलिए, उसके बाद हमारा आ जाता है, last question क्या है, which programming language is called the mother of programming languages, किसको कहा जाता है, तो यह कहा जाता है, C को, C कहा है, मारा programming language है, तो इसके साथ आपका total 100 questions हो गए, और देखिए, यह आपको करीब 5 पार्ट था, तो 5 पार्ट होने के बाद से आपको 500 questions हो गए हैं, आप इसको कर लिजे, और पीछे का भी जरूर एक बार देख लिजे, क्योंकि एक गंटे का lecture होता है, ज्यादा से ज्यादा यह और एक गंटे में आपको 100 questions revise हो जाते हैं, इसी भी होते हैं, थोड़े tough भी होते हैं, लेकिन आपके लिए अच्छा है, ठीक है, और जो चीज नहीं आए, उसको आप लिखने की कोशिश जरूर कीजिए, आपने डायरी रखिए अपने सामने, और जो question अगर हम बता रहे हैं, या audio में कुछ चीज अलग बता रहे हैं, ता आप उसको लिखो, और किसी में confusion हो, तो पहले खुझ से भी गूगल करके आप जरूर पढ़िए उसको, क्योंकि आप जब गूगल से करेंगे न, तो answer देखिए, answer बता देना, क्या है, आपने question पूछा, हमने answer बताया, वो चीज क्या है, आपको limited एक knowledge हुआ, लेकिन जब वही चीज उसी topic पे आप खुझ से जाके search करोगे, तो आपको बहुत सारी चीजे पता चलेंगे, उससे related भी चीजे आपके सामने results आएंगे, तो उससे क्या होगा, उससे आपको एक के साथ साथ आपको 5-6 चीजे पता चल जाएंगी, ठीक है, और नहीं समझ में आया, तो हम तो हैं, अब हमसे बिल्कुल पूछिएगा, ठीक है, चली, ओके, थैंक यू, थैंक यू सो मच,